हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल sarkari jankari में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आधार कार्ड से लोन कैसे प्राप्त करें। जी हाँ दोस्तों, कई बार हमें लोन की सख्त आवश्यकता पड़ जाती है लेकिन हमें लोन नहीं मिल पाता है। तो दोस्तों ऐसे में एक वेबसाइट है जो आपको आधार कार्ड से लोन प्रोवाइड कराती है और मेरी जानकारी के अनुसार दोस्तों ये एक लीगल वेबसाइट है, ना कि इलीगल कोई वेबसाइट है। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि कौन सी वो वेबसाइट है और उसके डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से लगेंगे और उसका जो लोन अप्लाई करने का प्रोसीजर है वो किस प्रकार से है। तो दोस्तों बने रहें हमारे साथ इस वीडियो में और हम आपको इसकी पूरी जानकारी देंगे। मैं हूं सूरज शुक्ला, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा वेबसाइट का, आप उस पर क्लिक करके डायरेक्ट ही आप इस वेबसाइट के आर्टिकल पर आ सकते हैं और इस आर्टिकल पर आपको उस लोन वेबसाइट से संबंधित संपूर्ण जानकारी दी हुई है। इस पर आपको उसकी इस पूरी डिटेल मिल जाती है। जैसा कि आप देख सकते हैं, mobile se loan kaise Le, उसका भी प्रोसीजर इसमें दिया हुआ है। Aadhar card se loan kaise Le, शर्तें, जो जो इसकी शर्तें हैं कंपनी की वो दी होंगी। आवश्यक दस्तावेज यानी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से लगेंगे और आधार कार्ड से कितने प्रकार के लोन मिल सकते हैं, यानी कि किस टाइप का लोन आपको इस पर अप्रूवल मिलेगा और आधार कार्ड से लोन कैसे लें। और इसमें जो बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि आधार कार्ड से लोन लेने पर कितने परसेंट आपसे ब्याज लगेगा और भी इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको इस वेबसाइट पर आसानी से मिल जाएंगी। तो आपको लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करेंगे, डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। आने के बाद सबसे पहले आप इसके बारे में पूरी विस्तृत जानकारी प्राप्त कर लें, क्योंकि लोन लेने पर आपसे कोई अगर मिस्टेक होती है तो आपको उससे दिक्कत भी हो सकती है आगे चल के, पता नहीं आपसे कितना क्या पैसा ले लिया जाए। तो सबसे पहले आप बात करते हैं लोन, आधार कार्ड से लोन कैसे लें, इसकी जो शर्तें हैं वो क्या-क्या हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं, लोन आधार कार्ड से लोन लेने के लिए आवेदकर्ता मूल रूप से भारत का निवासी होना चाहिए। इसके बाद आता है आवेदक की उम्र 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए। आवेदक के पास ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर होना चाहिए, तो सभी के पास होता ही है। इसके बाद किसी प्राइवेट बैंक या कंपनी का बकाया लोन नहीं होना चाहिए, यानी आपके ऊपर किसी भी बैंक कंपनी का कोई लोन नहीं होना चाहिए पहले से। और इसके बाद जो इसमें ऑप्शन आता है, आधार कार्ड से लोन लेने के लिए आपके पास करंट अकाउंट या सेविंग अकाउंट होना चाहिए और pan card आवश्यक है वो तो। और लोन लेने वाला व्यक्ति लोन को चुकाने में सक्षम भी होना चाहिए, यानी या तो उसकी कोई जॉब होनी चाहिए, प्राइवेट जॉब हो या कोई भी हो, या फिर कोई छोटा मोटा बिजनेस हो, ताकि जब वो लोन ले तो उसको वो चुका भी सके। अब बात करते हैं इसमें आवश्यक दस्तावेज कौन-कौन से लगेंगे, कि, कि मतलब आपको इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे।
तो आधार कार्ड देना पड़ेगा, PAN card, email ID, mobile number, bank account, इतने तो आपको डॉक्यूमेंट इसके लिए ज़रूरत पड़ेंगे। अब यहाँ पर बात करते हैं आधार कार्ड से कितने प्रकार का लोन मिल सकता है, यानी किस टाइप के आपको लोन इसमें दिए जाएंगे। तो यहाँ पर आपको होम लोन मिलेगा, लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी, यानी कि अगर आप कोई प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं तो उसके लिए लोन मिलेगा। प्लॉट लोन मिलेगा, यानी अगर कोई खाली प्लॉट खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए मिलेगा। होम इम्प्रूवमेंट, यानी कि आप अगर अपना घर में कोई इम्प्रूवमेंट कराना चाहते हैं, यानी कि आप कुछ बनवाना चाहते हैं घर पे, उस पर मिलेगा। होम एक्सटेंशन लोन, यानी कि आपको इसमें होम से रिलेटेड यानी घर से रिलेटेड सभी प्रकार के लोन मिलते हैं और इसमें personal loan भी मिल जाता है। तो एक बहुत ही अच्छी वेबसाइट है और ये काफ़ी दिनों से वेबसाइट वर्क भी कर रही है। अब यहाँ पर बात करते हैं आधार कार्ड से लोन कैसे लें। अब यहाँ पर आपको उसकी पूरी डिटेल दी हुई कि किस प्रकार से आपको लोन मिलेगा। सबसे पहले आधार कार्ड से एक लाख रुपए तक का लोन प्राप्त करने के लिए सबसे पहले आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए यहाँ क्लिक करें, ये जो दिया हुआ है इस पर क्लिक करके आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे। लेकिन जाने से पहले आपको यहाँ पर देख लेना कि किस प्रकार से आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर देख दिया हुआ है अपने लोन के प्रकार का चुनाव करें। आपके सामने एक फॉर्म खुल जाएगा। फॉर्म में पूछी गई सभी आवश्यक जानकारी सही सही भर दें, जैसा कि आप यहाँ इमेज में देख सकते हैं इसी टाइप से। इसके बाद नीचे आने के बाद यहाँ पर दिया हुआ फॉर्म सबमिट होने के बाद आप के बाद कंपनी की तरफ से आपको एक कॉल आएगी, यानी कंफर्मेशन कॉल आती है, जो आपसे आपके दिए हुए डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करेगी। अगर कंपनी को आपके द्वारा दिए हुए डॉक्यूमेंट में संतुष्टि होती है और सभी डॉक्यूमेंट उसे सही लगते हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे और आपको कंपनी की तरफ से लोन प्रोवाइड करा दिया जाएगा। इसी के साथ आपको आधार कार्ड से लोन लेने पर कितना ब्याज लगेगा वो भी डिटेल आपको मिल जाएगी। यहाँ इस लिंक पर क्लिक करके आप उसकी भी डिटेल प्राप्त कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए यहाँ क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप इसकी डायरेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुँच जाएंगे। आप जैसे इस पर पहुंचते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर दिया हुआ है, ये तो हमने हिंदी में कर दिया है, जब आप आएंगे इंग्लिश में आपको इस प्रकार से मिलेगा। ये यहाँ पर दिया हुआ I want to apply और यहाँ पे दिया हुआ सिलेक्ट एनी ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको वही सारे ऑप्शन मिल जाएंगे कि आपको कौन सा लोन चाहिए। तो चलिए हम for example for a home loan के ऊपर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार से एक पेज खुल जाता है। अब इस पेज में आपको आपकी पूरी डिटेल पूछी गई, जैसे कि अपना नाम, email ID, mobile number, landline number अगर है तो नहीं, नहीं तो कोई बात नहीं, इसके लिए कोई छोड़ दीजिए इसको। अपनी डेट ऑफ बर्थ, अपना स्टेट, और यहाँ पर नियरेस्ट आपकी जो ब्रांच है वो अपना पिन कोड और अपनी रोज़गार की स्थिति, यानी आप जो काम करते हैं उसकी जानकारी, लोन लेने का उद्देश्य, लोन राशि, मासिक आय और यहाँ पर कॉल करने का सही समय, यानी कि सारी जानकारी देने के बाद जब कंपनी आपके पास कॉल करेगी तो उसकी यहाँ पर आपको डिटेल देनी कि आप किस टाइम पे फ्री हों और किस टाइम पे आपसे कंपनी बात कर सके। इतना करने के बाद आपको इस चेक बॉक्स पर टिक कर देना है और अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर अप्लाई कर देते हैं, यहाँ पर हिंदी में भी देख सकते हैं, यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर दिया हुआ है, मैं इस बॉक्स पर टिक कर आधार हाउसिंग फाइनेंस एवं उसके प्रतिनिधियों को कॉल, एसएमएस या ईमेल के माध्यम से मुझसे संपर्क करने की सहमति देता हूँ। तो जैसे ही आप ये फॉर्म सबमिट करेंगे, कंपनी की तरफ से कॉल आएगी और अगर कॉल में आपने जो जानकारी दी है वो उसे सही लगेगी और उसे लगता है कि आप इसके लिए पात्र हैं तो आपको कंपनी की तरफ से लोन दे दिया जाएगा। साथ ही आपको इसके कस्टमर केयर नंबर भी मिल जाते हैं। आवश्यक जानकारी, आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप इस पर कॉल करके पूछ भी सकते हैं, ये टोल फ्री नंबर दिए हुए हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर इसी प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल बटन को भी प्रेस करें ताकि हम जब भी कोई नई वीडियो लेकर आएँ तो उसका नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं एक और नई फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।